हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे क्लास फिफ्थ का Hindi का चैप्टर नंबर फिफ्टीन Bishen ki dileri की worksheet कि आपके जो है क्वेश्चन आंसर इसमें किस टाइप के हो सकते हैं, वन मार्क्स, टू मार्क्स या फिर फिलिंग द ब्लैंक्स और ट्रू फॉल्स। सो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है प्रश्नों के सही विकल्प पर सही का निशान लगाए, मीन्स जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं एमसीक्यू वो हैं ये आपके, जो सही है उनके ऊपर आपको टिक का निशान लगाना है। किसने किसे सबक सिखाने की सोची, तो किसने सोचा था कि अब जो इनको सबक सिखाना पड़ेगा, तो बिशन ने सोचा था। जब उसने देखा और वो गोलियों की आवाज़ उसे सुनाई दे रही थी तो उसे लगा कि इनको मार के चले जाते और बाद में जो है तीतर यहीं पर जख्मी पड़े रहते हैं और मरे हुए भी मिल जाते हैं, तो इन शिकारियों को जो है सबक सिखाना पड़ेगा। तो इसका ये जो बी वाला है वो आंसर करेक्ट रहेगा इसमें। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिशन ने तीतर को पकड़ने के लिए अपने किस वस्त्र का उपयोग किया था, तो किसका किया था, स्वेटर का। तीतर को छिपाने के लिए बिशन को टूटी हुई टोकरी कहाँ से मिली थी, सो शेड बनी हुई थी उसके नीचे जो कबाड़ रखा था वहाँ से। शिकारियों ने अपनी जान पहचान किससे बताई थी, तो जब वो अ, कर्नल दत्ता के पास आए थे तो उन्होंने क्या बोला था, हम किसे जानते हैं, तो उन्होंने बोला था कि माधो सिंह जो सरपंच हैं वो भी हमें जानते हैं। बिशन कर्नल साहब और उनकी पत्नी को क्या कहकर संबोधित करता था, वो क्या करता, कहता था उन्हें, बाबूजी और बहूजी। पंछी घबरा क्यों गए थे, तो वो क्यों घबराए थे, वो ऊपर घूमने लगे थे, वो उसका रीज़न था गोलियों की आवाज़ से, क्योंकि एकदम से गोलियों की आवाज़ आई तो सब घबरा गए और आसमान में उड़ गए और गोल गोल चक्कर काटने लगे। तीतर कहाँ दाना चुगने आते थे, तो कहाँ आते थे, गेहूँ के खेतों में। घास पर फिसलन क्यों हो गई थी, तो ओस के कारण। रसोई घर से कैसी आवाज़ आ रही थी, प्रेशर कुकर की सीटी की आवाज़ आ रही थी। अब यहाँ पर है ट्रू एंड फॉल्स हो गया, जो सही है उसके सामने सही और जो गलत है उसके सामने गलत का हमें निशान लगाना है। बिशन ने पहली बार में ही घायल तीतर को, तीतर को पकड़ लिया था। सो नो, उसने पहली बार में नहीं पकड़ा था, क्योंकि पहली बार में पकड़ने लगा तो तीतर जो है घबराकर अंदर की तरफ चला गया था, तो दूसरी बार में उसने अपना स्वेटर उसके ऊपर डाला था। गोली मार देने की धमकी से डरकर बिशन रुक गया, नहीं वो रुका नहीं था, वो चल रहा था। बिशन घायल तीतर को मारकर खाना चाहता था, तो ये भी, अ, रॉन्ग है क्योंकि वो ऐसा नहीं चाहता था। कर्नल साहब ने तीतर, तीतर के पंख को फैलाकर टेप लगा दिया था, सो डैट इज़ करेक्ट कि उसने जो है ताकि क्योंकि उसका वो टूट गया था और फैलाते नहीं तो वो वहीं पर गलत तरीके से भी जुड़ सकता था, तो इसलिए क्या किया, फैलाकर अच्छे से उसे दवाई लगाई और टेप लगाई थी। कहानी रात में शुरू हुई थी, नहीं, सुबह के टाइम शुरू हुई थी, जब सुबह था बहुत, अ, मतलब, अ, पहाड़ों के पीछे से सूरज झाँक रहा था, मीन्स जब सुबह हो रही थी, सूरज जो है उस टाइम पर निकला ही था। खेत जो हैं लिफ्ट जैसे बने हुए थे, नहीं, कैसे बने थे वहाँ पर, सीढ़ीनुमा खेत बने थे। बिशन की कमीज की एक आस्तीन फट गई थी, आस्तीन उसकी फटी थी, और गुलाबचंद बरामदा साफ कर रहा था, तो जैसे जब कि, अ, बिशन जो है वहाँ पर तीतर को लेकर पीछे के दरवाजे से जा रहा होता है तो उसे प्रेशर कुकर की सीटी, अ, सुनाई देती है, और जो गुलाबचंद है काम करता है वो क्या कर रहा था वहाँ पर, बरामदा साफ कर रहे थे।
बिशन तीतर को लेकर छत पर गया, तो वो छत पर नहीं गया था, वो क्या कहाँ गया था? वो कबाड़ जहाँ पर रखा था, शेड रखा था, उसके नीचे उसने टोकरी देखी और उसके अंदर उसे छपा दिया था, तो यहाँ पर वो नहीं गया था। कर्नल का कुत्ता अल्सेशियन था, सो डैट इज़ करेक्ट. तीतर का एक पंख टूट गया था, सो ये भी करेक्ट है। अब यहाँ पर है फिलिंग द ब्लैंक्स, इनमें जो है हमें आंसर देना है, ऊपर जो ऑलरेडी आंसर्स दिए हुए हैं उन्हीं में से छाट के नीचे आंसर लिखना है। फर्स्ट है, गोलियों की आवाज़ से पूरी डैश गूंज गई थी, तो क्या? घाटी। बिशन ने तीतर को डैश से चिपका लिया, तो किससे चिपकाया था? अपने सीने से जो है उसने चिपका लिया था। कर्नल दत्ता ने गुलाब चंद से क्या मांगा था? दवाई छिड़कने वाली मशीन। दवाई छिड़कने वाली मशीन। जब वहाँ पर वो आते हैं सब, वो दोनों शिकारी आते हैं तो वो उन्हें डांट कर भगा देते हैं और बाद में गुलाब चंद को बोलते हैं कि वो दवाई छिड़कने वाली मशीन लेकर आओ। तो नेक्स्ट है, कर्नल दत्ता ने तीतर के डैश को साफ किया, तो उसके जो जख्म जो उसे लगा था, कहाँ लगा था? एक्चुअली पंख पर लगा था, पंख ऑप्शन में नहीं है, पैर लिखा हुआ है, तो ये हम लिख देंगे कि पैरों पे जो जितने भी जो भी जख्म था उसको उन्होंने साफ किया। बिशन समझ गया कि डैश इधर ही आ रहे, तो कौन उनकी तरफ आ रहा था? शिकारी। उसके बाद वह दोनों डैश से तीतर को पकड़े हुआ था, तो उसने अपने दोनों हाथों से जो है तीतर को पकड़ के रखा था। अब ये जो है आपका आता है एक अपठित या पठित गद्यांश आप बोल सकते हैं। ये पठित में आएगा क्योंकि आपने ये ऑलरेडी पढ़ा हुआ है और उसी से जो है क्वेश्चंस आपसे पूछेंगे। जाओ दवाइयों का बक्सा लेकर आओ। बिशन दौड़ कर जो है बक्सा बक्सा ले आया। कर्नल दत्ता ने तीतर के पैरों का जख्म साफ किया, फिर दवाई लगा दी, पंख को फैलाकर टेप लगा दिया ताकि वह ज़्यादा हिले डुले नहीं। फिर उन्होंने बिशन से कहा, बिशन अगर तुम इसे गेंदे के पत्तों का रस दिन में दो तीन बार पिलाओगे तो ये जल्दी ठीक हो जाएगा। तब तक बहू जी एक कटोरी में दलिया ले आई और तीतर को दलिया खिलाते हुए बोली, इसे रोज़ दलिया भी खिलाना बिशन, तीतर को दलिया बहुत पसंद होता है। तो ये पैराग्राफ दिया है, अब इससे रिलेटेड ही आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिनके आंसर जो है हमें पैराग्राफ के अंदर से ही देना है। कर्नल दत्ता ने बिशन को क्या लाने के लिए कहा था? तो क्या बोला था? दवाइयों का बक्सा। दवाइयों का बक्सा। उसके बाद कर्नल दत्ता ने बिशन को तीतर को ठीक करने का क्या उपाय बताया था? तो क्या बताया था कि इसे गेंदे के पत्तों का रस पिलाना है। गेंदे के पत्तों का रस रस जो है इसे दिन में दो तीन बार दोगे तो वो ठीक हो जाएगा, जल्दी ठीक हो जाएगा। बहू जी तीतर के लिए क्या लेकर आई थी? तो वो उसके लिए दलिया लेकर आई थी। और क्यों लेकर आई थी? क्योंकि तीतर को दलिया पसंद होता है। क्योंकि तीतर को दलिया पसंद है।
उसके बाद आते हैं हमारे क्वेश्चंस। सबसे पहले जो वन वर्ड्स होते हैं, उसके बाद वन लाइनर, टू लाइनर और फिर बड़े वाले क्वेश्चंस। फर्स्ट है, गेहूं के खेतों में तीतर कब आने लगते हैं? तो कब आने लगते हैं? जब आ, फसल जो है पक जाती है, फसल पक जाती है, यानी कि जब गेहूं जो है पक के तैयार हो जाती है तब फसल पक के तैयार हो जाती है। और उसी टाइम पे शिकारी भी वहाँ आते हैं, हो जाती है। और तीतर, घायल तीतर कहाँ फंसा हुआ झटपटा रहा था? गेहूं की बालियों में, गेहूं की बालियों में। तीतर को बचाकर भागते हुए कमीज फटने पर भी बिशन को किस बात का संतोष था? तो किस लिए खुश था कि उसे पता था कि अगर ऐसे घर जाऊंगा तो आज पक्का मम्मी से डांट पड़ने वाली है, लेकिन फिर भी वो खुश था। क्यों खुश था? क्योंकि तीतर की जान बचा पाएगा वो, कि तीतर की जान बच जाएगी, वो इस चीज़ से खुश था कि उसकी जो शर्ट फटी है वो तो जो है मम्मी ठीक भी कर देंगी, पहले डांटेंगी लेकिन वो ठीक भी हो जाएगी, कम से कम तीतर की जान तो बच जाएगी। दोनों शिकारियों ने कर्नल साहब से क्या उम्मीद नहीं थी? तो दोनों शिकारियों को क्या उम्मीद नहीं थी कि कर्नल साहब उन्हें डांटेंगे, कि कर्नल साहब उन्हें डांट देंगे, क्योंकि जब उन्होंने बोला कि हम शिकार करते हैं तो कर्नल साहब ने उन्हें डांट दिया था। उन्हें लगा था कि कर्नल साहब ऐसा नहीं करेंगे बल्कि वो उनकी मदद करेंगे। कर्नल को घायल तीतर के उड़ने पर संदेह क्यों था? अब क्यों हो गया था? क्योंकि उसका पंख जो है, तीतर का पंख टूट गया था, तो इसलिए उन्हें लग रहा था कि शायद वो कभी ना उड़ पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिशन कितने वर्ष का था? तो बिशन कितने साल का था? दस वर्ष का था, दस वर्ष। नेक्स्ट है, वह प्रतिदिन कहाँ जाता था? तो वह प्रतिदिन कहाँ जाता था? वह जाता था हर रोज कर्नल दत्ता के फार्म हाउस पर, कर्नल दत्ता के फार्म हाउस, फार्म हाउस पर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पढ़ाई में उसकी मदद कौन करता था? तो पढ़ाई में कौन उसकी मदद करता था? कर्नल दत्ता की पत्नी जो है पढ़ाई में उसकी मदद करती थी, कर्नल दत्ता की पत्नी। पगडंडी पर आते हुए, पगडंडी मीन्स एक रास्ता जो है, उस पर आते हुए उसे किसकी आवाज़ सुनाई दी? तो किसकी आवाज़ सुनाई दी थी उसे? गोलियों की। बिशन क्या करना चाहता था? बिशन जो है वो शिकारियों को सबक सिखाना चाहता था तीतरों को मारने के लिए, कि वो जो तीतरों को मार देते हैं तो इसलिए वो क्या करना चाहता था? शिकारियों को सबक सिखाना चाहता था ताकि वो दोबारा ऐसा काम ना करें। सबक सिखाना।
शिकारी ने भीषण बिशन को क्या धमकी दी थी? तो उसने क्या बोला था कि रुक जाओ नहीं तो तुम्हें गोली मार दूँगा, मार दूँगा। नेक्स्ट, बिशन को माँ से डांट क्यों पड़ने वाली थी? क्योंकि उसकी कमीज की आस्तीन फट गई थी, आस्तीन फट गई थी। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिशन जो है क्यों सहम गया था? क्योंकि उसे एकदम से गोलियों की आवाज़ सुनाई दी तो उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या हो गया। सो गोलियों की आवाज़ की वजह से वो क्या हो गया था, सहम गया था गोलियों की आवाज़ से। बिशन ने सड़क को छोड़कर कांटेदार झाड़ियों वाला रास्ता क्यों चुना? क्योंकि अगर वो सड़क के रास्ते जाता, अब इसमें आप ये पूरा लिख सकते हैं कि सड़क के रास्ते जाने से वह जाने से शिकारी उसे देख सकते थे, शिकारी उसे आसानी से देख सकते थे। तो इसलिए उसने क्या सोचा कि यहीं से जाते हैं, इसीलिए वो झाड़ियों वाले रास्ते से गया। कर्नल दत्ता का कुत्ता कब भौंकता था? जब उसे कोई अजनबी दिखाई देता था। बिशन छत पर क्यों चढ़ गया? तो वो क्यों चढ़ा था? वो आ, जो शिकारी और कर्नल दत्ता की बातें सुनने के लिए। वैसे दो थे तो आप शिकारियों लिख सकते हैं या फिर शिकारी और कर्नल दत्ता भी लिख सकते हैं। और कर्नल दत्ता की बातें सुनने के लिए, ने के लिए। और आप यहाँ पर शिकारियों भी लिख सकते हैं क्योंकि दो शिकारी थे और जब दो होते तो बहुवचन हो जाते, इसलिए शिकारियों। कर्नल साहब के अनुसार कौन सा कार्य बहादुरी प्रदर्शित नहीं करता कि इस चीज़ से तुम्हारा ये नहीं हो जाता कि तुम बहुत बहादुर हो, ठीक है। तो वो कौन सा था कि तुम जो है तीतर, तीतरों का शिकार करते हो, का शिकार करते हो और कुछ तीतर खा लेते हो, खा लेते हो या खा जाते हो तथा कुछ जख्मी तीतरों को यहीं छोड़ देते हो, जख्मी, जख्मी तीतर को छोड़ देते हो तो इससे कोई तुम्हारी बहादुरी नहीं दिखाई देती है, छोड़ देते हो। कर्नल साहब और उनकी पत्नी ने तीतर की किस प्रकार मदद की थी? सो कर्नल साहब और तीतर ने सॉरी कर्नल साहब और उनकी पत्नी ने जो है तीतर की मदद कैसे की थी? कर्नल साहब ने क्या किया था? कर्नल साहब ने उसकी आ, जितना भी उसको जख्म लगा था, चोट लगा था, उसको साफ़ किया, को साफ़ करके दवाई लगाई और उनकी पत्नी ने क्या किया था, वो उसके लिए दलिया लेकर आई थी, दलिया लेकर आई थी। बिशन घायल तीतर को क्यों बचाना चाहता था? देखो अभी ये तो था नहीं कि उसे उसे खाना है या उसे उसे हमेशा के लिए पालना है, ऐसा कुछ नहीं था। वो क्यों बचाना चाहता था? क्योंकि उसे पता था कि यह तीतर शिकारियों को नहीं मिलने वाला और यह तड़प तड़प कर यहीं मर जाएगा। क्योंकि उसे पता था कि शिकारी उसे नहीं ढूंढ पाएंगे, नहीं ढूंढ पाएंगे और वह तड़फ तड़फ कर तड़फ कर मर जाएगा। तो वो यह नहीं चाहता था कि वो मरे, इसलिए वो उसकी जान बचाना चाहता था। बिशन को पिछले वर्ष की कौन सी घटना याद आई थी? तो पिछले वर्ष क्या हुआ था कि जब जो है फसल काट रहे थे या गेहूं जो पक गई थी अच्छे से, उसके बाद जब गेहूं गेहूं जो है काटी जा रही थी, वहाँ पर गेहूं काट रहे थे तो बहुत सारे मरे हुए और घायल तीतर खेतों में मिले थे और घायल तीतर खेतों में मिले थे। सो ये चीज़ जो है जब उसे गोलियों की आवाज़ सुनाई दी तो उसे ये चीज़ वहाँ पर याद आई। बिशन को शिकारियों का काम दुख पहुँचाने वाला क्यों लगा था? सो दुख पहुँचाने वाला तो है कि जो लोग जख्मी है, जैसे कि वो तीतर को उन्होंने गोली मारी, वो उसे ढूंढ भी नहीं पाएंगे, लेकिन उसको चोट लग गई है। अब चोट किसी भी इंसान को लगे तो वो उसको दर्द तो होता ही है। तो इसीलिए बिशन को भी क्या लग रहा था कि ये बहुत ही गलत काम है। आप इसमें सिर्फ ये लिख सकते हो कि किसी को भी चोट पहुंचाना पहुंचाना या मारना गलत है। और शिकारी क्या कर रहे थे? वो तो तीतरों को मार रहे थे और उन्हें जख्मी कर रहे थे। जो मिल गए उन्हें वो ले जाएँगे, जो नहीं मिले जख्मी हो गए हैं वो वहाँ पर तड़फ तड़फ कर मर जाएँगे। इसलिए बिशन को यह काम जो है बहुत क्या लग रहा था, दुख पहुँचाने वाला। अब कांटेदार झाड़ियों से होकर जाने से बिशन की क्या हालत हो गई? एक तो उसकी आस्तीन फट गई थी, आस्तीन फट गई थी, और कांटेदार झाड़ियों की वजह से, झाड़ियों से और कांटेदार झाड़ियों की वजह से क्या हो गया था उसको, उसे खरोचें भी आई थी और उनसे खून भी निकल रहा था। जो खरोचें उसे लगी थी अब क्या हो गया था, उनसे खून भी निकल रहा था, खून भी निकल रहा था। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, Bishen ki dileri पाठ से हमें यह पता चलता है कि बिशन एक बहादुर लड़का था। पाठ के आधार पर उसके चरित्र की अन्य विशेषताएं बताओ। सो एक तो जैसे कि वो बहादुर तो था ही, और क्या बोल सकते हैं कि दयालु था, देखभाल करने वाला, पढ़ने वाला और दूसरों को सम्मान देने वाला। क्योंकि वो देखो स्पेशल पढ़ने के लिए जो है, अ, कर्नल दत्ता के घर पे जाता था, उन्हें सम्मान भी देता था। और जैसे उसने जो है, अ, तीतर की जान बचाई तो एक तरह से दयालु भाव था, और बाद में वो बोलता है कि मैं इनको हमेशा संभाल के रखूँगा, ठीक है, मतलब जब तक वो अच्छे से ठीक नहीं हो जाता तो मैं इसे हमेशा अपने पास ही रखूँगा तब तक के लिए। तो मीन्स वो उसकी देखभाल भी करने के लिए तैयार था। तो देखभाल करने वाला, पढ़ने वाला, सम्मान देने वाला। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bishen ने घायल तीतर को कैसे निकाला? सो कैसे निकाला था उसने? सबसे पहले उसे जो है वो मतलब खेत के अंदर चला गया था तो अपना स्वेटर उसके ऊपर डाला, उसे पकड़ा, स्वेटर उसके ऊपर डालकर उसे पकड़ा और कांटेदार झाड़ियों से होते हुए, कांटेदार झाड़ियों से होते हुए कर्नल दत्ता के घर तक पहुँचा। कर्नल दत्ता के घर तक पहुँच गया। सो इस तरह से वो जो है उसने उस घायल तीतर को वहाँ से बचाकर निकाल लिया। नेक्स्ट है, बिशन जो है छत पर कैसे चढ़ा था? अब छत पर जो है वो कैसे चढ़ा था? सो बिशन जो है नॉर्मली उस छत के ऊपर हमेशा चढ़ता रहता था। उसने क्या किया, पहले वहाँ पर एक लकड़ी का खंभा था। सो लकड़ी के खंभे, सबसे पहले वो लकड़ी के खंभे पर चढ़ा। उसके बाद उसके बाद वहाँ से सरकते सरकते छत पर पहुँच गया। उसके बाद सरकते मीन्स ऊपर की तरफ वो चढ़ रहा था, उस पर सरकते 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 छत पर पहुँच गया, पहुँच गया। और कहाँ छुपा वो? वहाँ पर, वहाँ वह चिमनी के पीछे छिप गया, चिमनी के पीछे छिप गया। नेक्स्ट है, शिकारी और कर्नल दत्ता के बीच क्या बात हुई थी? सो, शिकारी जब वहाँ पर आए तो उनका पहले तो अल्सेशियन कुत्ता था, वो ज़ोर ज़ोर से भौंक रहा था, तो उन्होंने पहले उसे डांटा। उसके बाद जैसे ही वो शिकारी उनके पास पहुँचे तो उन्होंने जो है कर्नल दत्ता ने उनसे पूछा, ये मैं आपको बता रही हूँ, इसमें लिख नहीं रही हूँ। उन्होंने पूछा कि तुम कौन हो और यहाँ किस लिए आई हो? तो पहले कर्नल दत्ता ने उनसे पूछा था कि कौन और किस लिए आए हो तुम यहाँ पर। तो शिकारी जो है वहाँ पर बोलते हैं कि हमारा जो है शिकार यानी कि जो तीतर है वो किसी ने ले लिया है, ठीक है, और वो लड़का जो है यहीं आया है और उस लड़के को, मतलब लड़के को ढूँढने के लिए हम यहाँ पर आए हैं, वो इसी तरफ कहीं है, लड़के को ढूँढने आए हैं और वो यहीं कहीं है। और हम जो है माधो सिंह सरपंच को भी जानते हैं, तो वो बोलते हैं कि अच्छा तुम ही लोग हो जो शिकार करते हो। तो बोले कि हाँ हमारे पास लाइसेंस वाली बंदूकें हैं, हम ही शिकार करते हैं। और माधो जो सरपंच है उन उन्हें जो है हम जानते हैं या वो हमें जानते हैं इस तरह से। तो बोलता है कि तुम ही जो हो उनको शिकार तीतर को मार कर यहाँ पर छोड़ जाते हो, जिसकी वजह से वो जो है, इससे पहले वो क्वेश्चन भी पूछते हैं कि तुम उनका क्या करते हो, तो ये बोलते हैं कि हम तीतरों को खाते हैं।
को खाते हैं। फिर वो उन्हें डांट कर भगा देते हैं कि तुम इसमें कोई बहादुरी नहीं है कि उनको मार देते हो, खा लेते हो और फिर जो जख्मी होते हो उन्हें यहीं छोड़कर चले जाते हो। सो ये कोई बहादुरी वाला काम नहीं है और चले जाओ यहाँ से, यहाँ पर कोई भी लड़का नहीं है। सो इस तरह से जो है वो उन्हें वहाँ से भगा देते हैं। अब इस तरह क्वेश्चन कैसे आएगा, जब संवाद आपको दिया होगा तो पूरा प्रॉपर दिया होगा। कर्नल दत्ता ने क्या कहा, शिकारी ने क्या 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 कहा, उसके बाद कर्नल दत्ता शिकारी, इस तरह से पूरा। अब घायल तीतर को बचाने के लिए उसे किस तरह की परेशानियाँ हुई, उसे मीन्स बिशन को जो है किस तरह की परेशानियाँ हुई। तो सबसे पहले तो उसे पकड़ना ही मुश्किल था, तो उसने जो है क्या किया, सबसे पहले उसे स्वेटर में पकड़ा। उसके बाद जो है शिकारी उसका पीछा करने लगे, शिकारी पीछा करने लगे। अब देखो शिकारी नहीं होते तो नॉर्मली आराम से आ सकता था, लेकिन शिकारियों को पता चल गया तो ये ज़्यादा दिक्कत सामने आई। तो उसे डराते भी हैं और जब वो आगे जाता है तो उसे जो है खेतों वाला जो छोटे रास्ते से आता है, जहाँ पर क्या थी, कांटेदार कांटेदार झाड़ियाँ थी, कांटेदार झाड़ियों से आने की वजह से की वजह से आस्तीन भी फट गई थी, आस्तीन फट गई और उसे चोट भी आई, और उसे चोट भी आई। तो ये सब परेशानी उसे हुई थी जहाँ से उसके खून भी निकल रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिशन जो है पर, प्रसन्नतापूर्वक अपने घर क्यों गया? अब वो खुश क्यों था, क्यों खुशी खुशी अपने घर जा रहा था? क्योंकि उसने जो है तीतर की जान बचा ली थी। तीतर अब क्या था, सुरक्षित था। तीतर की जान बचा ली थी। अब क्या था, तीतर अब सुरक्षित था, तो इस चीज़ से वो खुश था। तीतर अब सुरक्षित था और इसलिए वो बहुत खुश था कि अब कम से कम और वो जो है तीतर को अपने पास रखेगा जब तक कि वो पूरी तरह से ठीक नहीं हो जाता। तो इसलिए जो है बिशन क्या था, बहुत खुश था। सो आज जो है हम यही तक करेंगे, उसके बाद जो आपका व्याकरण का पोर्शन है वो हम करेंगे कल। अगर इसमें अभी तक आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, या कोई और worksheet चाहिए तो उसके बारे में भी आप बता सकते हैं। And that's all for today, and please like, share and subscribe. Thank you.